टू ऑल, आज हम पढ़ेंगे quadratic equation, जो Class 10th का आने वाला जो मैथ्स का एग्जाम है ना उसमें आ रहा है। तो ये अलजेब्रा वाला जो पार्ट है वो कितने का आ रहा है, 10 मार्क्स का। उसी अलजेब्रा में क्वाड्रेटिक भी है और आपका अरिथमेटिक भी है। तो हम क्वाड्रेटिक वाला पहले पार्ट कवर कर लें। मुझे पता है बच्चों को क्या प्रॉब्लम होती है, लास्ट टाइम पर हमें हम क्वेश्चन देखते हैं कि हाँ question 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 question, but एक चीज़ हम भूल जाते हैं कि जो हमने पूरे पिछले एक साल में जो हमने पढ़ा है वो किस किस टाइप के क्वेश्चन पढ़े हैं, सारे टाइप के क्वेश्चन हम रिवीजन कर लें, रिवाइज कर लें, वैसा हमें कंटेंट कहीं नहीं मिल रहा। तो मैं आपको वही कंटेंट प्रोवाइड करने जा रहा हूँ जो आपने लास्ट पूरे एक साल में पढ़ा है, वो आपने किस किस टाइप के क्वेश्चन पढ़े हैं, वो किस किस टाइप के क्वेश्चन और किस किस बिहाफ पे वो क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं ना, वही मैं आपको बताने जा रहा हूँ। एक टाइप का क्वेश्चन हो गया, फिर नेक्स्ट अलग टाइप का क्वेश्चन हो गया जो एग्जाम से रिलेटेड है। तो आप फटाफट रिवीजन कर लो उस क्वेश्चन के, और मैंने जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं, वहां से आप क्वेश्चन की पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और क्वेश्चन लगा लेना, ठीक है। 30 Sample paper में से मैंने क्वेश्चन निकाले हैं, 30 सैंपल्स पेपर में से, तो बिलीव मी क्वेश्चन अच्छे हैं आपके, है ना, और आप लोग लगाइए। तो फटाफट मैं आपको लेके चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, वहां पे हम पढ़ते हैं।
पहले आप कुछ क्वेश्चन देख लो इसमें कि क्वेश्चन किस किस टाइप के हैं, ठीक है। तो आपको जैसा पता है 10 मार्क्स के आ रहे हैं ये, ठीक है। तो हम पहले कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे एक ये क्वेश्चन दे दिया गया, if the first term of the series is 7 and 13 term is 35, find the sum of 13 sum of the sequence. इस टाइप से क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। एक ये क्वेश्चन है, the 17th term of AP is more than, कहाँ गया question, is more than twice its 8th term. If the 11th term of AP is 43, then find its nth term. Nth term ज़्यादा निकालने के क्वेश्चन आएंगे, समेशन निकालने को आएंगे, प्रूव करने को आएंगे क्वेश्चन, ठीक है। Solve the following equation, quadratic का पार्ट, ठीक है, ये एपी का पार्ट है एंड ये भी क्वाड्रेटिक का पार्ट है आपका, ठीक है। इधर हम देख लें क्वाड्रेटिक के पार्ट, तो क्वाड्रेटिक का जो आ रहा है वो 4 नंबर का आ रहा है एंड जो एपी का है वो 6 नंबर का है। तो हम अभी इनके टॉपिक समझ लेते हैं, पहले क्वाड्रेटिक का समझते हैं, ठीक है। हमारे क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होंगे फाइंडिंग रूट से। तो सबसे पहले हम टॉपिक पढ़ते हैं फाइंडिंग रूट वाला। आपको इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे कि आपको एक इक्वेशन दे दी जाएगी और उसमें आपको रूट निकालने होंगे। तो जैसा आपको एक इक्वेशन दे दी गई है two x square plus five upon three x minus का टू इक्वल टू जीरो। तो हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो इसको, 3 का एलसीएम ले लेंगे तो 3 का 2 से मल्टीप्लाई करते हैं, 2 से मल्टीप्लाई करते हैं, क्या होगा six x square plus five x minus six, और जो अपॉन थ्री था उधर जीरो को उधर तरफ फेंक दिया तो क्या हो गया ये जीरो थ्री जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो सिक्स एक्स स्क्वायर, अब हमें क्या करना है, 5 को तोड़ना है दो पार्ट में, ठीक है। तो हम ए वाला पार्ट देखें, सी वाला पार्ट देखें, सिक्स एक्स कितना होता है 36, तो हमें ऐसा कोई नंबर ढूंढना है जो मल्टीप्लाई करने पर 36 आए बट प्लस या माइनस करने पर 5 आ जाए। तो six x square plus nine x minus four x minus six equal to zero हो गया। हमने कॉमन हमारे यहाँ पे मिल गया थ्री एक्स, ठीक है। अब nine x minus four x कैसे आ गया, नाइन एक्स और फोर एक्स को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या हो गया, 9 में से अगर 4 माइनस करा तो कितना हुआ 5, और नाइन फोर है 36, ठीक है, तो हमारा ये बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है। थ्री एक्स कॉमन ले लिया, अंदर टू एक्स प्लस थ्री बचा, माइनस टू कॉमन ले लिया, टू एक्स प्लस थ्री बचा, दोनों में क्या कॉमन है, two x plus three, two x plus three, तो हमने two x plus three common ले लिया और आया कितना ब्रैकेट में थ्री एक्स माइनस टू, तो एक्स की value minus three by two और टू बाई थ्री आ गई। ये रूट रूट आ गया, क्योंकि जितनी पावर लगी होती है उतनी ही वैल्यू आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन दे दिया गया, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं कि ये आपके क्वेश्चन क्यों आते हैं, क्योंकि ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, लेकिन ये वाले जब क्वेश्चन आते हैं ना तो इसमें ए एक्स स्क्वायर दे दिया गया प्लस ए और equal to a square x plus x, तो आपको पता नहीं चलेगा कि एक्स स्क्वायर वाला हम लेके चलेंगे या ए स्क्वायर वाला लेके चलेंगे। तो हमें यहाँ पे लिख के लिख दिया जाएगा साइड में कि find the value for x, x के लिए वैल्यू निकालनी है ना कि ए के लिए वैल्यू निकालनी है। ए यहाँ पे आपका कॉफिशियंट है, ठीक है, तो ए यहाँ पे हमारा कॉफिशियंट है, तो हम क्या करेंगे, पहले ए स्क्वायर एक्स को इधर लेके आगे ब्रैकेट इक्वल के इस तरफ सबको लेके आ जाओ, ठीक है, सबको इक्वल के इस तरफ लेके चले आओ, ठीक। देन तो ये यहाँ पे जो हो गया थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, जब ए स्क्वायर एक्स इधर आएगा तो माइनस का ए स्क्वायर एक्स हो जाएगा, प्लस का आएगा तो ये भी माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो ए एक्स जब कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस का ए बचेगा अंदर, और ये प्लस का जो वन है जब हम यहाँ कॉमन ले लेंगे तब भी एक्स माइनस का ए बचेगा अंदर, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, जो आंसर आएगा वो एक्स इक्वल्स टू ए और x equals to one upon a आएगा। यहाँ माइनस का थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है, ठीक है। देन हम चलते हैं find the nature of roots पे। हम मतलब हमें रिवीजन देखना है कि हमारा हमने जो पढ़ा है अभी तक वो क्या क्या है और उसके किस टाइप से बेस्ड क्वेश्चन आएंगे। तो रूट वाले क्वेश्चन आपको आने हैं, ठीक है, वो आपके हो गए। नेचर वाले क्वेश्चन आपको बहुत भरे पड़े मिलेंगे, भतेरे मिलेंगे इसमें क्वेश्चन। तो क्या है नेचर ऑफ द रूट, आपको एक क्वेश्चन दे दी जाएगी, इसमें बोला जाएगा कि रूट कैसे हैं भाई, इसके रूट्स कैसे डिस्टिंक्ट है कैसे हैं। तो आपको इसमें एक डिस्क्रिमिनेंट इसका निकालना होता है। तो क्या होता है फॉर्मूला उसका, b square minus four a c. तो हम जब b square minus four a c निकालते हैं, अगर वो जीरो से छोटा होता है तो क्या वैल्यू आती है, जीरो से बड़ा होता है तो क्या वैल्यू आती है, जीरो के बराबर होता है तो क्या वैल्यू आती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखते हैं x square minus three x plus four equal to zero दे दिया गया। हम इसका सीधा बी स्क्वायर थ्री थ्री जा कितना हो गया नाइन, ठीक है, फोर ए सी मतलब फोर का ए में मल्टीप्लाई करो, फोर वन जा फोर और फोर से मल्टीप्लाई करो तो sixteen, nine minus sixteen minus seven, तो minus seven no real root, value is not defined, negative है तो नेगेटिव रूट है, ठीक है, नेगेटिव रूट है, नॉट डिफाइंड कह देते हैं हम इसको, ठीक है। वैसे नॉट डिफाइंड होता है इनफाइनाइट, और जीरो पॉइंट जीरो इनफाइनाइट होता है वो, ठीक है, वो नॉट डिफाइंड होता है, नॉट डिफाइंड नहीं होता, बट हम रूट इसमें नहीं बताएंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपके two x square plus x minus one equal to zero दे दिया गया आपका। इसमें भी b square minus four a c लगा देंगे। बी स्क्वायर देखो एक्स के पास कितना है, एक्स के कॉफिशिएंट में क्या है वन, तो बी स्क्वायर क्या हो जाएगा one into one plus four a c, four into a कितना है टू और सी कितना है माइनस का वन, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखो प्लस माइनस जल्दी जल्दी में हो गया, यहाँ पर भी माइनस का वन आएगा, ठीक है। तो क्या हो गया वन और ये माइनस का यहाँ पर वन आ गया और four into two into minus one, तो आ गया वन माइनस एट, तो कितना आ गया आंसर यहाँ पे माइनस का सेवन। तो जब माइनस का सेवन आएगा तो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी वैल्यू क्या आएगी आपकी, not real root, value is not defined, ठीक है, ये भी रियल रूट नहीं है, वैल्यू इज नॉट डिफाइंड, ठीक है। नेक्स्ट हम करके देखते हैं ये वाला question, two x square minus six x plus nine by two. तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करें हम। इस क्वेश्चन में क्या है, टू का सब में मल्टीप्लाई कर दो फटाफट और जीरो को उधर भेज दो, नाइन में मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि एलसीएम में लिया है। तो टू का इधर मल्टीप्लाई करा फोर एक्स स्क्वायर, टू का सिक्स में मल्टीप्लाई करा ट्वेल्व और टू को उधर भेज दिया, तो कितना हो गया four x square minus twelve x plus nine equal to zero. अब यहाँ पर हम क्या निकालते हैं, वैल्यू, वैल्यू निकाल रहे हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है। तो क्या है आपका बी स्क्वायर मतलब ट्वेल्व का square one forty four minus four a c, तो four into four into nine, ठीक है। तो माइनस का था ना, तो माइनस फोर इंटू तो कितना हो गया one forty four minus one forty four zero equal to two root, two equal roots है, मतलब जब जीरो वैल्यू आ जाए तो टू इक्वल roots, और जब पॉजिटिव आती है तो have a real root, two distinct real root, ठीक है, ये लिख देते हैं हम, ठीक है। तो अभी हमारे यहाँ पे माइनस की नहीं आई है, बाकी कैलकुलेशन क्या आपकी है, कैलकुलेशन एक बार आप चेक कर लेना, ठीक है। मेरे को बताना था कि आपने कॉन्सेप्ट में क्या क्या पढ़ा है, बाकी कैलकुलेशन आप लोग एक साल से पढ़ रहे हो तो आपकी कैलकुलेशन आई होप अच्छी होगी। एक ही क्वेश्चन है जो काफ़ी आता है एग्जाम में, तो हम ये वाला क्वेश्चन देख लें, ये आपके पिछली बार भी बोर्ड में आया है क्वेश्चन ये, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन है कि थ्री एक्स स्क्वायर एक इक्वेशन दे दी गई है, अगर इसके रियल रूट हैं मतलब जीरो से बड़ा है, अगर इसका डी इक्वल टू जीरो के बराबर है या जीरो से बड़ा है तो इसके रियल रूट एग्जिस्ट करते हैं, तो इसकी वैल्यू क्या होगी भाई एक्स की, तो वो बोल दिया गया। तो हम पहले इसका निकालेंगे कि रियल रूट एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं, तो b square minus four a c वाले फॉर्मूले से लगाएंगे हम, ठीक है। Four into four into three वाला वही वाला क्या है, बी स्क्वायर है ना, तो फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा सिक्सटीन और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो four into four into three हो गया, minus four a c minus है और four into four into c, c मतलब four into three into four हो गया, forty eight minus forty eight zero, मतलब भाई इक्वल रूट है तो हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो इनका फैक्टराइजेशन करना है हमें, ठीक है, हम फैक्टराइजेशन करेंगे भाई, देखो फोर रूट थ्री आना चाहिए आंसर हमारा। तो हम फैक्टराइजेशन करते टाइम पे आपको थोड़ा दिमाग लगाते हैं, और बाकी आप लोगों ने भी पढ़ रखा है कि क्या करना होता है, जब रूट होता है तो रूट में हम फैक्टराइज करते हैं इसको, जब रूट में नहीं होता तो रूट में नहीं फैक्टराइज करते हैं। तो हमें बीच वाला रूट में लेके आना है फोर रूट थ्री, तो हम रूट में फैक्टराइज कर देंगे, two root three two root three में तोड़ देंगे, टू जा four root three root three three four three या ट्वेल्व, तो हमारा फोर और थ्री या ट्वेल्व आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हम इसको करके देखते हैं, एक बार आप लगा लेना क्वेश्चन को। तो ऐसे ही हमने इसको दो पार्ट में तोड़ दिया, यहाँ से रूट थ्री एक्स कॉमन ले लिया, अंदर root three x minus two बचा और माइनस वही करके हमने एक क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। दोनों वैल्यू हमारी two upon root three two upon root three आ गई। देखो क्या था ना, हैव इक्वल roots, देखो इक्वल वैल्यू आ गई, आ गई ना, ठीक है। अब थर्ड टाइप के क्वेश्चन कैसे आते हैं इसमें, इस चैप्टर में से जब आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व करने को बोल दिया जाता है, आपसे ये नहीं बोला जाएगा कि रूट फाइंड आउट करो, अगर रियल है तो सॉल्व करो, आपसे डायरेक्ट बोल दिया जाएगा भैया सॉल्व करो। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो फैक्टराइजेशन मेथड से निकल जाते हैं, बट कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो एक धराचार फॉर्मूला होता है x equals to minus b plus minus under root b square minus four c upon two है, तो उससे निकलते हैं। जब ना निकले तो उससे निकाल लेना, बाकी पहले हम ये करके देखते हैं। तो ये वाला है आपका solve the equation three root three x square minus five x minus two, इसको भी आपको सॉल्व करना है नॉर्मली। तो फाइव एक्स को हमें तोड़ना है दो पार्ट में, जिसका मल्टीप्लाई क्या है root three three root two का और रूट टू का मल्टीप्लाई करो तो कितना है root two root two two, और थ्री का टू से मल्टीप्लाई मतलब सिक्स, मतलब मल्टीप्लाई करने पर सिक्स आना चाहिए और जोड़ने घटाने पर फाइव, तो थ्री और टू होता है। देखो थ्री टू जा सिक्स और जोड़ने पर फाइव, तो हमने इस पार्ट में तोड़ दिया। यहाँ से अब हमें क्या कॉमन मिल रहा है, थ्री कॉमन मिल रहा है और एक्स भी कॉमन मिल रहा है क्योंकि एक्स भी दोनों तरफ है, तो थ्री एक्स कॉमन ले लिया under root two x minus one, और वैसे बच गया, वैल्यू आ गई हमारी भाई साहब x equals to one by two upon root three by two root two by three, ठीक है। नेक्स्ट अब हमने क्या करना है, इस टाइप की क्वेश्चन दे दी गई, ठीक है। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं हम, eight x square plus two x minus three equal to zero, same way इसको भी तोड़ना है, eight three twenty four, twenty four मतलब हमें बीच वाले को मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फोर लाना है, जोड़ने घटाने पर टू, ठीक है। ऐसे बीच वाले को तोड़ना है मतलब टू एक्स को, तो सिक्स फोर ट्वेंटी फोर में तोड़ लिया हमने, माइनस कर देंगे तो टू आ जाएगा। सेम वही सॉल्व करेंगे कॉमन लेके, आंसर आ गया। नेक्स्ट इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। सॉल्व करने में इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, आपसे बोल दिया जाएगा x equal to zero, x not equal to zero, two upon three two, तो इसका भाई इसका मतलब तो है बहुत बड़ा, लेकिन आपका कोई यूज़ नहीं है। इसमें ये बोल देंगे कि अगर x जीरो हुआ तो ये इक्वेशन एग्जिस्ट नहीं कर सकती, क्यों? क्योंकि x अगर जीरो होगा तो वन अपॉन एक्स क्या होता था, इनफाइनाइट हो जाएगा। इनफाइनाइट में कुछ चीज़ जोड़ोगे तो इनफाइनाइट होती है, तो इस ये इक्वेशन एग्जिस्ट ही नहीं करती है। इनफाइनाइट मतलब अनंत है ना, टू रख देंगे तो भी वन अपॉन जीरो हो जाएगा, अगर टू बाई थ्री रख देंगे तो भी जीरो आ जाएगा, वन अपॉन जीरो इनफाइनाइट, तो इक्वेशन एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो ये वैल्यू तो होनी नहीं है आंसर में, ठीक है। तो हम बेसिकली क्या कर लेंगे भाई साहब, इधर इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। एलसीएम ले लिया आपने इन दोनों का और इसको ऐसे चलाएंगे। जब एलसीएम ले लिया इन दोनों का, two x square minus three x, basically x का मल्टीप्लाई कर दो इधर, टू एक्स बाई थ्री वाले को इधर वन के पास भेज दो, इस एक्स वाले को इधर भेज दो इस वाले वन के पास, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बेसिक टाइप का एलसीएम ही होता है, वो मल्टीप्लाई कर लो फटाफट हमें करना है, ठीक है। जब मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व करेंगे तो हमारा इस टाइप की क्वेश्चन बनेगी, x square minus six x plus one, इस टाइप की क्वेश्चन बनेगी। अब इस टाइप की क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रही है, बता दो ऐसा कोई सा नंबर आप मुझे बता दो जो मल्टीप्लाई करने पर तो सिक्स आ जाए लेकिन जोड़ना घटाने पर माइनस का सिक्स आ जाए, नहीं आ रहा ना ऐसा कोई, तो हम धराचार्य फॉर्मूला लगा देंगे, x equals to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है। तो माइनस बी क्या है हमारा सिक्स, तो सिक्स प्लस का हो गया प्लस माइनस, बी स्क्वायर क्या है हमारा बीच का माइनस सिक्स है, इसका स्क्वायर कर देंगे thirty six, minus four a c, four क्या है हमारा नॉर्मल, फोर इंटू ए कितना है one, four into one one four, और सी कितना है हमारा सिक्स, फोर ट्वेंटी फोर, तो थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी फोर ऐसे करके आ गया हमारा। तो कितना आ गया thirty six minus twenty four, twelve next step में, ठीक है। फिर अब ट्वेल्व को हम दो पार्ट में तोड़ सकते हैं, ट्वेल्व को हम क्या लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री, और जो रूट फोर की वैल्यू होती है वो टू होती है, तो हमने इसको टू को बाहर निकाल लिया, तो six plus minus two root three. अब इसमें हम क्या करते हैं, टू कॉमन ले लिया हमने, तो अंदर थ्री प्लस माइनस और रूट थ्री बचा, ठीक है, टू से टू काट दिया। अब जब हमें दो वैल्यू निकालनी है तो हम क्या करेंगे, एक बार क्योंकि प्लस और माइनस दोनों आ रहा है ना, तो एक बार हम प्लस साइन को चूज़ करेंगे तो x equal three plus root three आ गया, एक बार माइनस साइन को चूज़ करेंगे तो x equal to three minus root three आ गया। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको इस सॉल्व करने हैं, ठीक है। एक अलग टाइप का क्वेश्चन और आता है, find the value of k, ऐसे आपके कॉफिशिएंट आते हैं ना, एक्स भी दिया होगा और फिर एक और कॉफिशिएंट दे दिया होगा, ए बी सी की वैल्यू निकालो, कुछ भी दे देंगे आपको, मतलब एक रूट दिया होगा और बाकी की आपको वैल्यू निकालने को बोलेंगे। तो एक रूट जब दिया जाता है ना, जैसे मान लो if one by two is a root of equation, एक रूट की जो इक्वेशन है इसमें एक रूट ये है, रूट जीरोस या वैल्यू एक ही चीज़ होती है, मतलब एक्स की वैल्यू है, एक्स की यहाँ पे दो वैल्यू होनी चाहिए ना, लेकिन एक हमें दी गई है, दूसरी नहीं दी गई, तो एक जो हमें दे दी गई उस वैल्यू को हम इसमें रख देंगे तो जीरो आंसर आ जाएगा, है ना, तो सेटिस्फाई करनी चाहिए। तो हम इन इस टाइप के क्वेश्चन में जब एक रूट दिया हो तो सीधा एक उठाएंगे फंडा, इस वैल्यू को जो वैल्यू दी है ये एक्स इक्वल टू करके रख देंगे इस इक्वेशन में, सॉल्व हो जाएगा। वही हमने यहाँ पे भी कर दिया, इक्वेशन को डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है। अब इक्वेशन को नॉर्मल चाहे जैसे लिख लो, जैसे मैंने लिखा है आप ऐसे मत लिखो, x equals to one upon two बस वैल्यू रखो, आपका k equal to eight answer आ गया। तो वैल्यू रखनी है केवल, बस वन अपॉन फोर करके कट कट के, और ए के इक्वल टू एट आ जाएगा, ठीक है। Find the value of k of equal roots, जब आपसे बोल दिया गया कि के की वैल्यू निकालनी है जब रूट भाई इक्वल हो, रूट इक्वल हो तब के की वैल्यू निकालनी है, तो दोनों जो एक्स की वैल्यू होंगी वो सेम होंगी, तो d इक्वल्स टू जीरो होगा। भाई d इक्वल टू जब जीरो होता है, b square minus four a c equal to zero होता है तभी तो आपका इक्वल रूट आता ना, तो हम वहाँ b square minus four a c वाला जीरो जीरो से सेटिस्फाई करके लगा देंगे, जीरो से हम जीरो को उसे ढूंढते ताकि हमारी इक्वेशन सॉल्व हो जाए। तो b square minus four a c वाला हम लगा देंगे, बीच वाले का ये टू ब्रैकेट में टू के माइनस थ्री इसका स्क्वायर कर देंगे, इधर स्क्वायर कर दिया, minus four into a into c हमने कर दिया, ठीक है। अब ये जो फोर और इधर माइनस फोर है, इस दोनों फोर को कॉमन लेके जीरो के पास भेज देंगे तो जीरो पॉइंट फोर जीरो हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोल देंगे, इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दिया हमने, जब फिर जब मल्टीप्लाई कर दिया देन हम इसको सॉल्व करेंगे तो जो कट रहा है उसे काट देंगे, जो नहीं कट रहा उसको छोड़ देंगे हम। तो k square minus four k plus three, देखना माइनस साइन कॉमन मिलेगा आगे जाके, माइनस को उधर भेज देंगे हम, तो k square minus four k plus three ये आ गया। अब हम इस, इसको दोबारा फैक्टराइजेशन मेथड से सॉल्व कर देंगे तो के इक्वल्स टू दो वैल्यू आ गई हमारी थ्री और वन, ठीक है। यहाँ पे के की वैल्यू आ रही है, ठीक है। आंसर चेंज भी हो सकता है, कैलकुलेशन करके आप देख लीजिएगा एक बार।
Next, find the value of k which one root is sometimes another. अब आपसे कोई इस टाइप से क्वेश्चन बोल दिया गया कि के की वैल्यू वो निकालनी है जब एक रूट दूसरे रूट का तीन गुना है, चार गुना है, पाँच गुना है, या आधा है, या डेढ़ गुना है, इस टाइप से आपको दे दी जाएगा कि भैया अगर एक रूट आधा है तो दूसरा रूट उसका तीन गुना है, तो क्या होगा उसकी, उसमें के की वैल्यू, ठीक है। तो हम इसमें किस टाइप से कवर करेंगे, हमारे दो रूट होते हैं, अल्फा बीटा मान लेते हैं, alpha plus beta, alpha into beta, तो अल्फा और बीटा हमने दो रूट मान ले। पिछला वाला क्वेश्चन भी इस तरह सॉल्व कर सकते हो आप लोग, ठीक है। तो कोई भी तरीका अपना लो, क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता कि हम नहीं कर सकते। तो अल्फा बीटा वाला पिछले, इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी आप लगा लो। तो अल्फा इक्वल टू हमने वाई मान लिया क्योंकि एक्स यहाँ पे ऑलरेडी कॉफिशिएंट है, के भी है, तो हमने अल्फा इक्वल टू वाई मान लिया और बीटा के सिक्स सिक्स वाई मान लिया। क्यों, क्वेश्चन में दिया गया one root is six times to another, तो एक अगर वाई है तो दूसरा सिक्स वाई हो जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा वाला निकाल लिया हमने, minus b upon a formula होता है, माइनस बी कितना है, बी है फोर्टीन, तो minus minus plus fourteen upon a मतलब के, तो फोर्टीन अपॉन के हो गया। अल्फा प्लस बीटा कितना हो जाएगा वाई और सिक्स वाई कितना हो गया सेवन वाई, ठीक है। काट पीट के हमारा कितना आया y equal to two upon a, ठीक है। देन क्या है alpha into beta c upon a, c upon a, c कितना है हमारा एट और ए कितना है हमारा के, तो c upon a eight upon k हो गया, सिक्स वाई स्क्वायर। और अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, वाई का सिक्स वाई में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्स वाई स्क्वायर, ठीक है। तो अब हमारा एक वाई यहाँ पे जो टू से काट दें हम, टू थ्री या सिक्स, टू फोर या एट, कट गया हमारा, तो three y square equal to four upon k बचा। अब यहाँ पर क्या करेंगे, इस वाले वाई की वैल्यू उठा के यहाँ पे रख देंगे हम, y equal to upon k की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे। तो हमने y equal to two upon k की वैल्यू रख दी। जब वाई स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा फोर अपॉन के स्क्वायर, तो four upon k, four upon k से कट गया, थ्री अपॉन के बचा यहाँ पे क्योंकि यहाँ की पावर दो थी तो यहाँ की पावर एक बची अब, तो के को उधर भेज दिया, k equal to three, answer आ गया हमारा। सेम इस तरह से एक और क्वेश्चन दे दिया गया कि find the value of which of the root of the equation three x square minus ten x plus k equal are the reciprocal to each other. मतलब अब हमें जो रूट मान लें वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल मान लें, मतलब उन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर वन आना चाहिए। रेसिप्रोकल तो उल्टा ही होता है ना, तो एक अगर अल्फा इक्वल टू वाई मान ले तो beta equal to one, one y upon y, one upon y मान लिया। अब यहाँ पे हम पहले अल्फा इंटू बीटा से शुरुआत कर लेते हैं। आपकी इच्छा, आपके मन में क्वेश्चन आएगा अगर हम अल्फा प्लस बीटा निकाले तो क्वेश्चन लंबा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, अल्फा इंटू बीटा सॉल्व हो रहा है, हमें वहाँ पता नहीं चलेगा तो आप अल्फा प्लस बीटा से ही स्टार्ट कर दो। मैं अल्फा इंटू बीटा से स्टार्ट करता हूँ। अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, वाई से वाई कट जाएगा तो वन आ गया। सी अपॉन ए कितना है, के अपॉन थ्री, तो थ्री को इधर भेज दिया, के इक्वल टू थ्री, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बस अब ये क्वेश्चन जो आपने सॉल्व करे हैं, बस यहाँ से आपका सारा टॉपिक कवर हो गया है। बाकी और कोई क्वेश्चन आपको अगर जानने हो तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ इसकी अटैच कर रहा हूँ पूरी, सारे क्वेश्चन लगा लेना, कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा, इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। सारे क्वेश्चन लगभग हो जाएंगे, फिर एक आधी तो एक्सेप्शन होता ही है। बाकी आप अरिहंत के Sample papers लगा रहे होंगे, वो वो भी काफ़ी बेस्ट है, मैंने देखे हैं उसमें, तो ये रेसिप्रोकल वाले इस टाइप के क्वेश्चन उसमें नहीं दिए गए हैं, तो आप उनको एक बार ज़रूर लगा लेना, ठीक है। Thank you so much to watching this video, have a nice day, जय हिंद and best of luck to all of you.